देश के सबसे बड़े अवार्ड IIFA 2022 का ऐलान कर दिया गया है। इस बार बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड ऐसे कलाकारों को दिया गया है जो सच में इस अवार्ड को डिजर्व करते हैं। इस साल बेस्ट एक्टर का अवार्ड Vicky Kaushal की झोली में आकर गिरा है। विकी को उनकी फिल्म सरदार उधम सिंह में जबरदस्त रोल निभाने के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। विकी की इस फिल्म ने भारत में ही नहीं बल्कि विदेश में भी जलवा काट दिया था। इस फिल्म में विकी ने सरदार उधम सिंह का ऐसा रोल निभाया जो भारतीय सिनेमा के सुनहरे इतिहास में दर्ज हो गया। वहीं दूसरी तरफ इस बार का best actress award Kriti Sanon को उनकी फिल्म Mimi के लिए दिया गया है। सभी को पीछे छोड़ते हुए कृति ने यह अवार्ड हासिल कर लिया है। वहीं बेस्ट एक्टर सपोर्टिंग रोल का अवार्ड पंकज त्रिपाठी को उनकी फिल्म लूडो के लिए दिया गया है। वहीं best actress female supporting role का अवार्ड साई तम्हानकर को फिल्म Mimi के लिए मिला है। हैरानी की बात यह है कि Vicky Kaushal को छोड़कर ये सारे एक्टर आउटसाइडर हैं। हालांकि विकी के पिता श्याम कौशल फिल्मों में स्टंट डायरेक्टर का काम करते हैं, लेकिन विकी को करियर में कभी इसका फायदा नहीं मिला। उनकी फिल्मों में एंट्री ऑडिशन के बल पर ही हुई है, इसलिए उन्हें भी आउटसाइडर ही कहा जाता है। तो इस बार बाहर से आने वाले एक्टर्स ने मैदान फतेह कर लिया है। इन एक्टर्स को अवार्ड मिलने पर सभी ने सहमति भी जताई है। खासकर जनता इन्हें अवार्ड मिलने पर खुशी जाहिर कर रही है, क्योंकि ये अवार्ड असली टैलेंटेड एक्टर्स को दिए गए हैं। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।